साथियों मैं जब गुरुदेव के बारे में बात करता हूँ तो एक मों से खुद को रोक नहीं पाता हूँ पिछली वार आपके हाँ आया था तब भी मैंने इसका थोड़ा सा जिक्र किया था मैं फिर से गुरुदेव और गुजरात की आत्मियता का स्मरण करा रहा हूँ ये बार-बार याद करना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि ये हमें एक भारत फ्रेष्ट भारत की भावना से भरता है ये दिखाता है कि अलग-अलग भावशाओं बोलिया घान-पान पहनावे वाला हमारा देश एक दूसरे से कितना जुड़ा हुआ है ये दिखाता है कि कैसे बिवीदिताओं से भरा हमारा देश एक है एक दूसरे से बहुत कुछ सिक्ता रहा है साथियों गुरुदेव के बड़े भाई सत्तेंद्रना टेगोर जब ICS में थे तो उनकी न्यूपती गुजरात में एमदाबाद में भी हुई थी रविनाट टेकोर जी अक्सर गुजरात आज जाते थे और उन्होंने वहां काफी लंबा समय भी बिताया था एमदाबाद में रहते हुए उन्होंने अपनी दो लोकप्रिय बांगला के विताय बंदी ओ आमार और निरोब रजनी देखो ये दोनों रचनाय की थी अपने प्रसित रचना शुदित पाशान का एक हिस्सा भी उन्होंने गुजरात प्रवास के दवरानी लिखा था इतना ही नहीं गुजरात की एक बेटी श्रीमती हटी सींग गुरुदेव के घर में भी वो बहु बनकर भी आई थी इसके अलावा एक और तथ्या है जिस पर हमारे विमेन एंपॉर्मेंट से जुड़े संगटोनों को अध्यान करना चाहिए सत्ते इंद्रणा टेगवर जी की पत्नी ज्यानन दिनी देवी जी जब एमदाबाद में रहती थी तो उन्होंने देखा कि स्थानिये महलाएं अपने साड़ी के पल्लू को दाहिने कंदे पर रखती अब दाये कंदे पर पल्लू रहता था इसलिए महलाओं को काम करने में जब कुछmost दिक्कत होती थी कि ये देखकर ज्यानन दिनी देवी ने आडिया निकाला कि क्यों साड़ी के पल्लू को बायकन पर लिया जाये है है हम मüजई ठीक ठीक तो नहीं पता लेकिन कहते हैं कि बायकन्दे पर साड़ी का पल्लू उनी की दें है एक दूसरे से सीख कर एक दूसरे के साथ आनन से रहते हुए एक परिवार की तरह रहते हुए हम उन सपनों को साकार सकते हैं जो देश की महान विबुतियों ने देखे थे यही समस्कार गुरुदेव ने भी विश्व भारती को दिये हैं इनी समस्कारों को हमें मिलकर निरंतर मजबूत करना है